CDD में दया के नाम से मशहूर दयानन शेटी ने क्रेम शो को फिल्माने की अनूथी चुनोटियों पर विचार किया, जो 2018 तक 20 साल तक चला. जैसा की श्रंखला वापस आने वाली है, शेटी ने कठोर शूटिंग स्थितियों के बारे में जानकारी साजा की और पर्यावरण की तुलना सैनी सेटाप से की. अभिनेताओं ने व्यक्तिगत वैनीती वेन के बिना काम किया, मेकप स्पी साजा की और एक दूसरे के साथ सामान व्यवहार किया चाहे अनकी स्थिति कुछ भी हो. शेटी ने बताया कि CDD को फिल्माना शारिरिक रूप से कठिन था, जिसमें कभी-कभी सीवेज और मैन्होल सहित कठिन और अस्वास्थिकर स्थानों पर DRSHY शूट की जाते थे. अनहोन इस बात पर जोड़ दिया की कलाकार प्रामानिक DRSHY दीन के लिए प्रतिबाद थे और अनहोन चुनौती पूर्ण सेटाप को कभी अस्विकार नहीं किया. लगातार बदलते स्थानों और कलाकारों ने काम को ताजा रखने में मदद की और शेटी ने कहा कि आनहोन बिना किसी एहंकार के काम किया, तीमावर्क और सौहार्द की मजबूत भावना को अपनाया. प्रशन्सक बिसबरी से शो की वापसी का इंतजार कर रहे हैं. उमीद है कि या वही आकरशन और धैरी बनाए रखेगा.